हाय गाइस, तो यार आज हम Binary Tree Playlist का question number, video number six देखेंगे। मीडियम लेवल का क्वेश्चन है, Leetcode 958। And if you remember, मैंने इस क्वेश्चन का एक अप्रोच आपको बता रखा है B F S, breadth first search के मदद से, और इस वीडियो में हम देखेंगे कि इसको डेप्थ फर्स्ट सर्च से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन था कि हमें ये पता करना है कि एक given binary tree complete binary tree है कि नहीं, ठीक है। और हमने डेफिनेशन बता रखा है कि कंप्लीट Binary Tree क्या होता है, ठीक है। सारे लेवल्स फिल्ड होते हैं एक्सेप्ट द लास्ट लेवल, और लास्ट लेवल में जितने भी नोड्स होते हैं वो एकदम लेफ्ट मोस्ट में होते हैं, ठीक है, एज लेफ्ट एज पॉसिबल। तो this is a, uh, complete binary tree. देखो हर लेवल फिल्ड है पूरा, है ना, ये भी फिल्ड है, ये फिल्ड नहीं है, मतलब इसका राइट चाइल्ड नहीं है, देखो थ्री का, बट जितने भी नोड्स हैं वो एज लेफ्ट एज पॉसिबल है, ठीक है। So this is a, uh, complete binary tree. और ये दूसरा एग्जाम्पल क्या है, इसमें आप देखो ये कंप्लीट Binary Tree नहीं है, क्योंकि देखो पहला लेवल तो फिल्ड है which is fine, second level भी टोटल फिल्ड है which is fine, but third level में देखो, अ, ये देखो यहाँ पर ये इसका एक नोड यहाँ मिसिंग है, बट ये जो नो, ये जो नोड है ये टेन है, वो लेफ्ट मोस्ट में नहीं है, it should be in the left as the left child of twenty, so this is not a bin-, complete binary tree, तो इसका आंसर फॉल्स होगा, ठीक है। तो देखते हैं कि ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च से कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो यार एक चीज़ आपको याद होगी कि आप एक Binary Tree को ना अरे के भी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, राइट, है ना। अगर इसको मैं इरेज कर देता हूँ फिर से, ये जो इंडेक्सिंग मैंने कर रखी है, आप एक Binary Tree को अरे के फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, और सबकी इंडेक्सिंग कैसे होती है वो मैं बताता हूँ। मान लेते हैं इसका इंडेक्स अगर वन है, ठीक है, तो सेवन का जो लेफ्ट चाइल्ड होगा ना वो टू इंटू पेरेंट का जो इंडेक्स है, तो पेरेंट का इंडेक्स क्या है वन, तो सेवन का जो लेफ्ट चाइल्ड होगा वो टू इंटू वन पे होगा, that is to. Seven का राइट चाइल्ड जो होगा वो two into one plus one. मतलब मैं फिर से बताता हूँ कि अगर ये पेरेंट है, ठीक है, और इसका इंडेक्स अगर आई है, तो लेफ्ट चाइल्ड का इंडेक्स टू आई होता है और राइट चाइल्ड का index two into I plus one होता है, ठीक है। तो ये टू हो गया और ये two into I two plus one three हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह नाइन का लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड का लिखते हैं, ये फोर हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा। थ्री, अ, ट्वेंटी का लेफ्ट चाइल्ड तो है नहीं, टू आई वाला, टू आई प्लस वन क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो इसको अगर हम अरे में रिप्रेजेंट करें तो कुछ ऐसा दिखेगा, सेवन, ये इंडेक्स वन है, इंडेक्स टू में नाइन है, इंडेक्स थ्री में ट्वेंटी है, इंडेक्स फोर में थर्टी वन है, इंडेक्स फाइव में इलेवन है, इंडेक्स सिक्स में कुछ नहीं है, ठीक है, इंडेक्स सेवन में टेन है, ठीक है। तो देखो अब एक चीज़ ध्यान दो यहाँ पर, जिस चीज़ से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा ना वो ही चीज़ अभी मैं बताने जा रहा हूँ। अब देखो, अभी आप जब सेवन में आए, इंडेक्स क्या है, सेवन है ना, इसका इंडेक्स सेवन है। और अब देखो टोटल नोड्स कितने हैं इसके, इस पूरे ट्री में टोटल नोड्स कितने हैं, one two three four five six, total nodes six हैं। और इंडेक्स देखो सेवन तक जा चुका है, ठीक है। तो अगर जो इंडेक्स है वो ग्रेटर देन नोड्स का काउंट, नोड्स का काउंट हो गया तो ये कंप्लीट Binary Tree नहीं होगा, ठीक है। मतलब किसी भी पॉइंट पे अगर इंडेक्स जो है वो टोटल नोड्स के काउंट से ज़्यादा हो गया तो ये कंप्लीट Binary Tree नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ठीक है, ये तो कंप्लीट Binary Tree नहीं था तो इसका आंसर फॉल्स होगा। अब एक काम करते हैं, एक कंप्लीट Binary Tree ले लेते हैं और देखते हैं क्या सच में ये कंडीशन होल्ड करता है क्या, ठीक है। तो एक कंप्लीट Binary Tree ले लेते हैं, सेवन पहले ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। वन थ्री एट कुछ भी नंबर दे देते हैं, सिक्स, ठीक है। अब इसका इंडेक्स है वन, इंडे-, इसका इंडेक्स टू हो जाएगा, इसका इंडेक्स थ्री हो जाएगा। पहले इसका इंडेक्स क्या हो जाएगा फोर, इसका इंडेक्स फाइव, इसका इंडेक्स सिक्स हो जाएगा, है ना। टोटल नोड्स कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः है। और इंडेक्स देखो तो इंडेक्स यहाँ पर मैक्सिमम कौन सा इंडेक्स है, सिक्स है, ठीक है। तो क्या six greater than total number of nodes है क्या? नहीं, है ना। इसका मतलब कहीं पर भी ऐसा मुझे इंडेक्स नहीं मिला जो कि टोटल नंबर ऑफ नोड्स से ज़्यादा हो, तो ये कंप्लीट Binary Tree है, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, अगर आपको भरोसा नहीं हो रहा तो ये हर बार ट्रू होगा, ठीक है। एक कंप्लीट Binary Tree ले लेते हैं जिसमें इतने नोड्स हैं, ठीक है। लास्ट में एक और ले लेते हैं, लेफ्ट मोस्ट में है, ये भी कंप्लीट Binary Tree है, ठीक है। अ, इसका इंडेक्स, अ, वन है तो इस कलर चेंज कर लेते हैं। इसका इंडेक्स अगर वन है तो इसका इंडेक्स टू, इसका इंडेक्स थ्री, इसका इंडेक्स क्या हो जाएगा फोर, इसका इंडेक्स हो जाएगा फाइव, इसका इंडेक्स हो जाएगा टू इंटू थ्री सिक्स, इसका इंडेक्स हो जाएगा two into three plus one that is seven, इसका इंडेक्स हो जाएगा एट। चलो ठीक है, मैक्सिमम इंडेक्स एट आया है। और टोटल नोड्स कितने हैं, one two three four five six seven eight, eight है ना। तो मैक्सिमम इंडेक्स एट है, तो यहाँ पर भी हम बच गए। मैक्सिमम इंडेक्स की वैल्यू कहीं पर भी ऐसा कोई इंडेक्स मुझे नहीं मिला जो टोटल नंबर ऑफ नोड्स के काउंट से ज़्यादा हो। So it is a complete Binary Tree, ठीक है। और एक कंप्लीट, एक और ख़ास बात, कंप्लीट Binary Tree को जब अरे में रिप्रेजेंट करोगे ना तो देखना बीच में गैप कभी नहीं मिलेगा आपको। देखो, आ, इसी को ड्रॉ करते हैं। इंडेक्स वन में है कोई एलिमेंट, नंबरिंग कर देते हैं कुछ यहाँ पर, है ना। मान लेते हैं फाइव है, एट है, नाइन है, टू है, ट्वेल्व है, फोर्टी है, थर्टी वन है, सिक्सटी है। तो इसको ड्रॉ करते हैं। इंडेक्स वन में फाइव है, इंडेक्स टू में एट है, इंडेक्स थ्री में क्या है, नाइन है, इंडेक्स फोर में टू है, इंडेक्स फाइव में ट्वेल्व है, इंडेक्स सिक्स में फोर्टी है, इंडेक्स सेवन में थर्टी वन है, इंडेक्स एट में सिक्सटी है। ठीक है, देखो बीच में एक भी खाली डब्बा नहीं मिला है ना। बट याद करो इससे पहले हमने जो अरे बनाया था ये कंप्लीट Binary Tree नहीं था, याद है, क्योंकि इसमें जो एक इंडेक्स की, इसमें इंडेक्स की वैल्यू जो सेवन है वो टोटल नंबर ऑफ नोड से ज़्यादा है। ठीक है, तो इसका अगर हमने रिप्रेजेंट किया था ना अरे में, तो देखो बीच में एक खाली डब्बा मिल गया था, है ना। तो ये तो एक कैरेक्टरिस्टिक है जो मैंने आपको बता दिया है, बट मेन आपका क्रक्स यही है इस क्वेश्चन का, यही मेन पार्ट था कि इंडेक्स की वैल्यू अगर टोटल नंबर ऑफ काउंट से ज़्यादा हो जाए तो it will not be a complete binary tree. तो अब इसका सोल्यूशन बहुत सिंपल हो गया। पहला चीज़ क्या करोगे, टोटल नंबर ऑफ नोड्स निकाल लो, ठीक है, फिर DFS लगा देंगे, है ना, और DFS लगा देंगे। इन ये लेफ्ट अगर, अगर, अगर लेफ्ट साइड पे के पास जाएँगे तो क्या भेजेंगे इंडेक्स टू इंटू आई, और राइट, और राइट चाइल्ड के पास जाएँगे तो क्या भेजेंगे two into I plus one, है ना। और किसी भी ऐसे मोमेंट में ऐसा आ गया कि जो इंडेक्स है वो ग्रेटर देन टोटल नोड्स हो गया तो कंप्लीट Binary Tree नहीं है। और हमने DFS कंप्लीट कर लिया और कहीं पर भी ऐसा कंडीशन नहीं आया, it means complete binary tree रहा होगा वो। ठीक है, काफ़ी सिंपल सा कंसेप्ट था बट बहुत इंटरेस्टिंग है ये। इसका अब कोड करके देखते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। वही क्वेश्चन है यार, सेम क्वेश्चन है, है ना, जो मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि आपको पता करना है कि एक Binary Tree कंप्लीट है कि नहीं। ठीक है, और कंप्लीट Binary Tree का डेफिनेशन यहाँ दे रखा था। तो हम डायरेक्ट सोल्यूशन पर आते हैं जो मैंने बताया है, ठीक है, इस वीडियो में DFS के थ्रू। चलो देखते हैं यूजिंग DFS। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने क्या बोला कि भाई टोटल नोड्स के काउंट निकाल लो। ठीक है, टोटल नोड्स, ठीक है, फंक्शन का नाम काउंट, काउंट नोड्स रख लेते हैं। ये रूट, ये मुझे टोटल नोड्स काउंट दे देगा। ठीक है, उसके बाद मैं क्या करूँगा, DFS कॉल कर दूँगा, ठीक है, रूट के साथ, और मैं टोटल नोड्स भेज दूँगा। ठीक है, और रूट का इंडेक्स क्या रखेंगे, int i is equal to one रखते हैं। ठीक है, I one, और ये हमारा काम कर देगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो लिख लेते हैं अपना हेल्पर फंक्शन काउंट नोड्स का, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सा है काउंट नोड्स का फंक्शन, ये आपको भी पता होगा, इसीलिए मैंने इसमें ज़्यादा टाइम नहीं दिया इसको बताने में। मैंने इसको मतलब इसकी काउंट नोड्स का एक्सप्लेनेशन मैंने ऐड नहीं किया अपने वीडियो में, क्योंकि this is a very basic question जो आप कर चुके होगे कई बार। If root is equal to is equal to null return zero, अगर ऐसा नहीं है तो रूट तो एक नोड हो गया, वन एक नोड प्लस लेफ्ट से मुझे जो मिल रहा है वो प्लस राइट से मुझे जो मिल रहा है वो, टोटल नोड्स को मैंने ऐड कर दिया और मैं भेज दूंगा। तो काउंट नोड्स तो लिखा गया, ठीक है। अब मैं DFS लिख देता हूँ, ठीक है। DFS में सबसे पहले हम क्या ले रहे हैं, रूट लोड ले रहे हैं, इंट इंडेक्स ले रहे हैं, आई मान लेते हैं इसको, ठीक है, और इंट टोटल नोड्स ले रहे हैं ना, ठीक है। तो इफ़ नॉट ऑफ रूट या तो if root is equal to is equal to null, ठीक है, तो रिटर्न ट्रू कर देंगे। अगर हमारा रूट नल है तो वो कंप्लीट Binary Tree है ऑलरेडी, ठीक है। और किसी भी टाइम पे अगर मेरा index is greater than total nodes हो गया तो भाई फॉल्स रिटर्न कर दो, कंप्लीट Binary Tree नहीं है हमारा जो गिवन ट्री है, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर DFS रूट का लेफ्ट भेजेंगे, और याद करो लेफ्ट चाइल्ड का इंडेक्स क्या होता था, two into I, total nodes भेज दिया। लेफ्ट चाइल्ड भी होना, लेफ्ट सब ट्री भी होना चाहिए complete binary tree, and and DFS root का राइट, इसको नीचे लिख लेते हैं। और याद है राइट साइड का इंडेक्स क्या होता था, two into I plus one, है ना, टोटल नोड्स, ये रिटर्न हो जाएगा। सबमिट करके देखते हैं, एक्सेप्ट हो गया, इसको सबमिट करते हैं। Okay, so we have passed all the test cases and we have solved this question using DFS also. Great. Uh, I hope आपको समझ में आया हो। कोई भी डाउट हो कमेंट्स में अपने क्वेरी को पूछो, I try to help you out. Uh, see you guys in the next video. Thank you.